हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं एनएलसी इंडिया लिमिटेड। इस शेयर से रिलेटेड बात करने का रीजन क्या है? सबसे पहला रीजन तो यही है कि कंपनी के रिजल्ट आए हैं आज, ओके, तो इसलिए इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें कर रहे हैं। दूसरी बात, दूसरी बात अगर आप यहाँ देखें तो आपको पता चलेगा कि ये शेयर एक साल के अंदर अंदर लगभग लगभग तेईस, यहाँ पर बात करें एटी सिक्स रुपीज से इसका अगर हम भाई बात करें टू नाइन्टी फोर रुपीज तक ये जाता हुआ नजर आया। तो 84 से 294 है ना, ये जाता हुआ नजर आया एक साल के अंदर। तो बात करें लगभग लगभग अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पर बनते हुए नजर आए हैं, इसलिए इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड बातें करनी जरूरी है। तो आज रिजल्ट आए हैं, उससे रिलेटेड बातें करेंगे, इसके टेक्निकल से रिलेटेड बातें करेंगे, सब कुछ जानेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, सबसे पहले आप हमारे channel I am Smallcap Investor को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना और चीज़ों को सीखने में फोकस करना है। और चीज़ें कैसे सीख सकते हैं, चीज़ें सीखने के लिए आपको वीडियोज जाके देखनी है। एक एक वीडियोज जाके देखेंगे तो काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, बट स्टिल बारीकियां सीखनी है तो हमने आपके लिए एक कोर्स भी लॉन्च कर रखा है, जो कि आप double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental, कब शेयर लिया जाता है, कब शेयर बेचा जाता है, शेयर क्यों भागता है, शेयर क्यों गिरता है, risk management, risk reward ratio, सारे टेक्निकल आपको सब कुछ समझ में आता हुआ नजर आएगा इस कोर्स में। पच्चीस हजार रुपए का कोर्स है, थ्री मंथ की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जा रहा है। एक बार कोर्स कंप्लीट होने के बाद बस केवल आंख बंद करके छह महीने से लेके एक साल की प्रैक्टिस कर लीजिएगा, कोई भी आपको पकड़ नहीं पाएगा स्टॉक मार्केट में। बाकी इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके अगर आप काम भी करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ काम कर सकते हैं, ठीक है ना। इन्वेस्टमेंट पर्पज से आपको काफी सारा फायदा होता हुआ नजर आ सकता है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, हम बात कर रहे हैं एनएलसी इंडिया से रिलेटेड। जैसे कि मैंने बताया कि 84 रुपीज से 294 रुपीज लगभग लगभग ये शेयर एक साल के अंदर अंदर चलता हुआ नजर आया है। अब क्या है तो यहाँ पर देखिए ये कंपनी करती क्या है। सबसे पहले ये बिजनेस में है of mining of lignite and generation of power by using lignite as well as renewable energy source. तो देखिए एक साल के अंदर अंदर जितने भी रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड शेयर थे वो बहुत ज़्यादा भागते हुए नजर आए, ओके। और एनएलसी भी उनमें से एक पर्टिकुलर स्टॉक्स था। और इसके अलावा अभी क्या हो रहा है कि जितनी भी ये जिस तरह एनर्जी से रिलेटेड स्टॉक्स है, कुछ को छोड़ के है ना, काफ़ी कंपनीज के रिजल्ट मैं यहाँ पर देख रहा हूँ बहुत धीरे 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 क्या हो रहा है, जो अच्छे खासे रिजल्ट पेश कर रही थी कंपनी वो धीरे धीरे ड्रैग डाउन होती हुई नजर आ रही है, जो कि कंपनीज के लिए अच्छा नहीं है, ठीक है ना। तो इसीलिए मैं इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड भी बातें कर रहा हूँ। तो यहाँ देखिए ये इसे एक नवरत्न कंपनी भी है ये, है ना। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड जाके आप चाहे तो एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करें, आपको सारा का सारा आइडिया लगता हुआ नजर आएगा कि कंपनी किस तरीके से लिग्नाइट माइनिंग, है ना, पावर जनरेशन, सोलर पावर से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है, विंड पावर से रिलेटेड काम करती हुई नजर आ रही है, है ना, कोल माइनिंग से रिलेटेड काम करती है। तो अच्छा खासा बिजनेस मॉडल इस पर्टिकुलर कंपनी का है। एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करिए तो आपको और ज़्यादा चीज़ें समझ में आती हुई नजर आएगी इस कंपनी के बारे में। अब बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल से रिलेटेड। तो सबसे पहले याद रखिए ये मिड कैप कंपनी है, इकतीस हज़ार आठ सौ सैंतीस करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। और जब भी मिड कैप कंपनी की बात करें तो हमेशा याद रखिएगा कि शेयर भागते हैं तो अच्छे खासे रिटर्न देके जाते हैं, इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। बट ऐसे ही शेयर, ठीक है ना, जब गिरते हैं तो कब अच्छी तरह गिरते हुए नजर आते हैं तो उस चीज को भी आपको ध्यान में रखना है, इसलिए आंख बंद करके कोई भी चीज में इन्वेस्ट नहीं करना है। अब देखिए बारह का पी है, इंडस्ट्री का पी तीस का है, तो आपको बड़ा सस्ता नजर आ रहा है, ये भी कोई दोहराए वाली बात नहीं है ना। जो छोटी कंपनी होगी, कंपनी अच्छी होगी, कंपनी आपको अपने आप को अच्छे से प्रेजेंट करेगी और पी रेशो भी कम होगा, कंपनी सस्ती होगी, तो उसमें पी एक्सपेंशन का काफ़ी चांसेस रहता है। जब पी एक्सपेंशन कैसे होता है, जब शेयर का प्राइस बढ़ता है, ठीक है। आर ओ सी आर ओ ई की बात करें तो आर ओ सी आर ओ ई यहाँ पर क्या है, थर्टीन और फिफ्टीन के आसपास है, कुछ खास नहीं है। फेस वैल्यू दस की है, डिविडेंड भी कंपनी देती हुई नजर आती है। कंपनी के ऊपर एक सौ बत्तीस परसेंट का डेट भी है। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो लास्ट क्वार्टर में है ना एटी सिक्स परसेंट के आसपास था यहाँ पर, ठीक है। तो सब कुछ यहाँ पर क्या है अभी नजर आता है, अच्छा नजर आता है। अभी क्वार्टरली रिजल्ट पर जाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी के रिजल्ट कुछ खास नहीं है, कभी ज़्यादा कभी कम यहाँ पर, अ, सेल्स में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। बट स्टिल, अ, ये लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट में आपको बता रहा हूँ कि कैसे घाटे से अच्छे खासे नौ सौ करोड़ रुपए के आसपास का ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ओके, three ninety six crore rupees के घाटे से टू फिफ्टी फोर करोड़ रुपीस का प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दिया जाता है। तो ये दिसंबर का था, बट अभी हम आके यहाँ पर कंसोलिडेट नंबर को पढ़ लेते हैं यहाँ पर किसके, एनएलसी इंडिया के इस पर्टिकुलर मार्च क्वार्टर के। तो मैं स्क्रीन में थोड़ा सा इसे जूम आउट कर रहा हूँ, जूम इन कर रहा हूँ, तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा। ये देखिए इस पर्टिकुलर क्वार्टर के है, ये लास्ट क्वार्टर के, ये लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर के यहाँ पर नंबर है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा कि जो इनकी इनकम है, है ना, क्वार्टरली बेस पे तो बड़ी है, बट ईयरली बेस पे अच्छी खासी गिरावट दिखाई देती है। साथ में यहाँ पर आप एक्सपेंसेस की बात करें तो कंपनी के एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा बढ़ते हुए नजर आए हैं, जो कि ईयरली बेसिस पे तो थोड़े से कम है, बट क्वार्टरली बेस पे बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं, ठीक है। तो इसी की वजह से आप यहाँ पर देख पाओगे कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट है ना, जो सॉरी यहाँ पर प्रॉफिट बिफोर टैक्स अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको समझ में आएगा कि लगभग लगभग ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पे कंपनी के नंबर बहुत बेकार आते हुए दिखाई दिए। एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए का प्रॉफिट है, जो कि लास्ट क्वार्टर में चार सौ दो का और एक साल पहले बारह सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था। तो यहाँ पर आप देखिए लगभग लगभग बहुत ईयरली बेसिस पे तो बहुत ज़्यादा इस पे नुकसान आता हुआ दिखाई दिया है, है ना। ईयरली बेसिस पे यहाँ पर नेट प्रॉफिट भी देखेंगे, वो भी आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको दन रह जाओगे कि 113 करोड़ का प्रॉफिट है एक वाई ऑन वाई बेसिस पे जो 836 करोड़ रुपए का प्रॉफिट था, है ना। तो इस वजह से यहाँ पर ईपीएस में भी इफेक्ट बढ़ता हुआ दिखाई दिया। तो ओवरऑल अगर हम यहाँ पर देखें तो ओवरऑल काफ़ी बेकार नंबर आते हुए दिखाई दिए है। इसके पीछे का रीज़न क्या है तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ तक तो अभी क्या दिखाई दे रहा था, ठीक है ना, एक्सपेंसेस ज़्यादा थे, है ना, तो इस वजह से कुछ ज़्यादा एक्सपेंसेस हुए कंपनी के, कंपनी के नंबर्स भी कम आते हुए दिखाई दिए, तो यहाँ पर कंपनी को इसीलिए ज़्यादा, है ना, यहाँ पर कम इस कंपनी के नंबर आते हुए दिखाई दिए। तो ओवरऑल हम बात करें तो कंपनी के नंबर अच्छे नहीं है एनएलसी इंडिया के, ठीक है, एनएलसी इंडिया के नंबर अच्छे नहीं आए हैं। और जब कंपनी के नंबर अच्छे नहीं आए हैं, और अगर ऐसा भी नहीं है कि थोड़े बहुत अच्छे नहीं आए हैं, ठीक है ना, थोड़ा बहुत तो ए, अभी 19-20 तो चल जाता है, बट ये 19-20 नहीं है, ये 19-20 से भी ज़्यादा है, ठीक है ना। ये तो यहाँ पर हो गया, बात करिए 10 और 20 का अंतर, है ना, तो आधे का अंतर हो गया पूरा, तो इसलिए आधे से भी कम ज़्यादा का अंतर हो गया। तो इसलिए मुझे क्या नज़र आता है कि कल के दिन इस शेयर में एक अच्छी खासी गिरावट हो सकती है, ठीक है। पर क्या ये बेच के निकल जाए या फिर वो अपॉर्चुनिटी रहेगी, उसकी बात हम यहाँ पर चार्ट पे चलेंगे तब बात करेंगे। तो देखिए सेल्स, सबसे पहले तो कंपनी की सेल्स ईयरली बेस पे देखें तो अच्छी खासी बढ़ती हुई नजर आई है, ये एक पॉजिटिव फैक्टर है, ठीक है ना। कंपनी यहाँ पर धीरे धीरे अच्छा परफॉर्मेंस करती हुई नजर आई है और एक आध क्वार्टर के नंबर बेकार आ जाने से, ठीक है ना, कंपनी की किस्मत चेंज नहीं होती। इस चीज़ को भी आपको यहाँ पर देखना है। कंपनी के बारे में और ज़्यादा आपको ब्रीफली पढ़ना पड़ेगा, इनकी ऑर्डर बुक वगैरह जाननी पड़ेगी, ठीक है। जब ये जान लोगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी के पास अच्छा खासा यहाँ पर काम है। जब कंपनी के ऊपर काम होगा तो आने वाले क्वार्टर फिर दोबारा अच्छे आ जाएंगे और जब कंपनी के अच्छे आ जाएंगे तो वो एक अपॉर्चुनिटी बनती हुई नजर आ सकती है। रिजर्व्स की बात करें, 15,000 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है, बट मेन प्रॉब्लम क्या है, कंपनी का डेट। कंपनी का लगभग बाईस सौ बाईस हजार करोड़ रुपए के आसपास का डेट है, जो कि यहाँ पर आप देखेंगे तो 2014 से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, जो कि अच्छी बात नहीं है। बट साथ में अच्छी बात क्या है, अच्छी बात यह है कि वर्क इन प्रोग्रेस में कंपनी का लगभग सितंबर 2023 का डेटा है ये, ठीक है, लगभग 16,181 करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे थे, जिसका फायदा आने वाले टाइम में आता हुआ दिखाई देगा कंपनी के नंबर पे, ठीक है ना। तो इसलिए मैंने कहा है कि एक आध क्वार्टर के नंबर्स के ऊपर नीचे हो जाने से कंपनी खराब नहीं हो जाती, ठीक है ना, एक आध क्वार्टर चल जाता है, बट स्टिल जिस दिन कंपनी के नंबर दोबारा सुधरते हुए नजर आएंगे वो ही अपॉर्चुनिटी आपकी बढ़ती हुई नजर आ सकती है। कैश की बात करें तो कंपनी के पास 1000 करोड़ के आसपास का कैश भी पड़ा हुआ है, है ना। और यहाँ पर हम बात करें company positive cash flows generate कर रही है, ये एक अच्छी बात है। यहाँ पर आप देखेंगे तो प्रमोटर्स को शायद पहले ही पता चल गया था इस बार के नंबर अच्छे नहीं आएंगे, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इनके प्रमोटर है, वो यहाँ पर अच्छी खासी क्वांटिटी बेच के निकल चुके हैं, है ना। एफ आईज और डी आईज यहाँ पर अच्छी खासी बाइंग करके बैठ चुके हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम देखें तो आपको समझ में आएगा पब्लिक की होल्डिंग भी जो पहले धीरे धीरे कम हुई थी क्योंकि शेयर यहाँ पर भाग रहा था, अब शेयर गिरता हुआ नजर आएगा तो इनकी हिस्सेदारी बढ़ती हुई नजर आई है, ठीक है ना। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स भी यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आए हैं, तो पॉजिटिव नेगेटिव आपको यहाँ पर सब देखना पड़ता है। ओएफएस आया था कम यहाँ पर, तो ओएफएस के थ्रू यहाँ पर मार्च में यहाँ पर एन यहाँ पर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अच्छे खासे शेयर बेचे हैं। तो यहाँ पर हम बात करें तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया मतलब गवर्नमेंट बहुत अच्छा और स्मार्टली प्ले करके हुए नजर आई है। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड, चार्ट क्या कह रहा है, ओके, क्या इस शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर जिन्होंने इस पर्टिकुलर एरिया पे 280 के भाव पे ले रखा है, अभी भी 227 की बात चल, पे चल रहा है और शेयर और ज़्यादा गिर सकता है, तो कौन सा लेवल बाइंग का अपॉर्चुनिटी बन सकती है, ठीक है, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है, वीडियोस को जाके देखना है, लाइक कमेंट शेयर करना है, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। और इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हैं और हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। बात करते हैं आगे एनएलसी इंडिया की बात करें तो सबसे पहले दिखाना चाहता हूं कि यहाँ पर आप देखेंगे है ना मंथली चार्ट, तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर इस शेयर में 2007 का है ना एक लेवल आता हुआ दिखाई दिया है। जिस दिन ये शेयर 2007 का ये लेवल है जो 280 के ऊपर है ना ये शेयर निकलता हुआ नजर आएगा, इस शेयर में एक धमाकेदार तेजी आती हुई दिखाई दे सकती है जो इस शेयर को 400 रुपए तक भी लेके जा सकती है। बट वो बात तब है जब 280 के ऊपर निकले, ठीक है। अभी बात करेंगे कि अभी क्या है, देखिए नंबर कमजोर आए, ठीक है, मार्केट में ऑलरेडी यहाँ पर बात करें तो एफ आई की सेलिंग अच्छी खासी चल रही है, तो it could be a reason कि यहाँ पर एफ आई दोबारा यहाँ पर निकलते हुए नजर आए, ठीक है ना। सबसे अच्छा सपोर्ट कहाँ नजर आता है, अब मुझे नजर आता है कि 195 और 190 तक ये शेयर आता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। और इतनी जल्दी इस पर विश्वास मत करिएगा, क्यों? क्योंकि मुझे लग रहा है कि शायद कंपनी एक दो क्वार्टर और अच्छा परफॉर्मेंस ना करके दिखाए, ठीक है ना। और अगर ऐसा होता है तो ये शेयर दोबारा ड्रैग डाउन होके है ना, सबसे पहले तो 177 का एक लेवल नजर आता है 190 के बाद, और 177 एक अच्छा खासा सपोर्ट है, याद रखिएगा, ठीक है। 177 का लेवल अगर आ, टूटता नहीं है तो फिर ये शेयर यहाँ पर 141 और 121 तक भी आते हुए दिखाई दे सकता है। तो यहाँ पर ये पर्टिकुलर लेवल्स है, इन्हें याद रखिएगा। बाइंग की अपॉर्चुनिटी कब है, कंपनी का अगर गिर जाता है, ठीक है ना, अभी क्या चल रहा है, अभी चल रहा है मई, जून, जुलाई, जुलाई तक यहाँ पर ये शेयर अच्छे खासे लो लेवल पे आ जाएगा, ठीक है ना। एक छोटे से रिटर्न बनाने के लिए जुलाई में एक बार इसमें जिस भी लेवल पे हो, नीचे के लेवल पे, तब यहाँ पर बाई करिएगा और 10-20% के रिटर्न लेके आपको निकल जाना चाहिए, ऐसी मेरी राय रहेगी, ठीक है ना। एक स्विंग ट्रेड यहाँ पर बन जाएगा उस टाइम जब ये अच्छा खासा गिर जाएगा, बट स्टिल याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है और स्टॉप लॉस को हमेशा फॉलो करके ही चले। स्टॉप लॉस को फॉलो करेंगे तो अच्छा खासा रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करेंगे तो अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आएगा। ठीक है, अभी की डेट में क्या नजर आता है? अभी की डेट में 196, 195 का एक अच्छा खासा लेवल्स है, इसे ब्रेक करता है तो 177 जो मैंने आपको बताया था वो एक क्रूशियल लेवल नजर आता है। मुझे लगता है कि अभी एक आध दो क्वार्टर तक शायद इसी लेवल पे ये झूमता हुआ नजर आए और कल ही शायद आपको 195 या ये लेवल देखने को मिल सकता है। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। जस्ट ये शेयर जिस दिन यहाँ से निकलेगा उस दिन पैसा बना के देगा, इस चीज को भी याद रखिएगा। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। ठीक है, जितना हो सके लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करें, इन नंबरों को नोट करके कोर्स और साथ में काम कर सकते हैं। So thank you so much, God bless.